सभा को स्क्रिप्या संबोधित करें भारत माता की मोई हमो अहम बाखी लोई कि रंगाली विहू आरो अहम्या नवो बोर्खोर को खुबेश्या घ्यापोन कोरिलो कि मैं मा कामाख्या और मा काली के चरणों में प्रणाम करता हूं मैं स्री हरी बंदीर श्री वासुदेव बंदीर बिलकेश्वर मंदीर और शीव मंदीर को भी सर जुका कर नमन करता हूं मैं आप सभी को बोहाग विहू के हार देख शुब कामनाई देता हूं आज राम नव्मी का एकिहासिक आउसर भी है पांसो वर्सों के इंतजार के बाद आखेर भगवान राम अपने भव्य मंदिर में बिराजमान हुए हैं और अभी कुछी मिनिटों के बाद प्रभु राम को सूर्य तिलक करके उनका जन्मोत्सव अयोध्या की पवित्र नगरी में राम मंदिर में मनाया जाएगा आज देश सद्धियों के साधना के फीरियों के बनिदान के सिद्धि को सेलिब्रेट कर रहा है साथियों इतने बड़े संध्या में आपकी उपस्तिति ये जन सहलाब महान ब्रह्म पुत्र के विस्तार से कम नहीं है और मैं तो देख रहा हूं ये पब्लिक मिटिंग तीन मंजिला है एक तो लाखो लोग मेरे सामने बैटे हैं दूसरे हज्जारों लोग उदर सामने उपर बैटे हैं और तीसरे सेंकड़ों लोग उपर बीट पर खड़े हो करके सभा सुन्द रहे हैं याने शायद पहली सभा होगी जो तीन मंजिला सभा हो रही है चार जुन को नतीजा क्या होने जा रहा है यह साप दिखाई दे रहा है दिखता है कि नहीं दिखता है चार जुन क्या होने वाला है यह आज पूरा देश देख रहा है और इसलिए लोग कहते हैं चार जुन चार सोपार चार जुन जरा पूरी ताकत से आवा जाने चाहिए चार जुन फिरेक बार फिरेक बार फोरी फिरेक बार शारे जुन शारे जुन आकोयबार आकोयबार साथ्यों दोजार चुदा में मोदे आपके बीच एक उमेद लेकर आया था 2019 में मोदी जब आया तो एक विश्वास लेकर आया और 2024 में आज जब मोदी असम की धर्ति पर आया है मोदी गारंटी लेकर आया है मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी अभी कि वहाग विहू के देन बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र भी जारी किया है बीजेपी वो पार्टी है जो सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चलती है एंडिये सरकार की योजनाओं में कोई भेदभाव नहीं होता उनका लाब हर किसी को मिलता है अब एंडिये ने ठाना है कि देज के हर नागरिक तक पहुँचकर जिस सुविधा का वो पात्र है वो सुविधा उसे दी जाएगी अगले पांच वर्सों में गरिबों के लिए तीन करोड और नए मकान बनाए जाएंगे और बिना भेदबाव सबको मिलेंगे अगले पांच वर्षों तक आपको मुप्त राशान ऐसे ही मिलता रहेगा बिना भेदबाव मिलता रहेगा आप मुझे बताईए एंडिये सरकार की योजनाओं में आपको कहीं पर भी भेदबाव का सामना करना पड़ा है बेदबाव का सामना करना पड़ा है बेदबाव का सामना करना पड़ा है साथियों अब बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में एक और बड़ी गोशना की है जिसका लाप देश के हर घर को होगा और वो भी बीना भेदबाव के होगा आप जानते हैं हर परिवार में आजकल दादा दादी पीता माता सत्तर साल की उपर के लोग परिवार में होते हैं और उनको कोई भी तकलीब हो तो परिवार के संतानों पर बोज़ पड़ता है बेटे के सारे प्लान बिगड़ जाते हैं अगर पीता दादा माता को कोई बिमारी आ जाए अगर बेटी की शादी का प्लान बना दिया है और अचानक पता चले कि पीता को बहुत गंबीर बिमारी आई है माता को गंबीर बिमारी आई है तो बेटी की शादी का प्लान ही बिगड़ जाता है और इसलिए मोदी ने ताय किया है कि आप जो मेरे भाई बहन है जो पता साल के होंगे, चालिस साल के होंगे, तीस साल के होंगे, साड़ साल के होंगे अपने भुजूर्ग माबाप की सेवा करते हैं मोदी ने ताय किया है मोदी ने गारंटी दी है कि आपके परिवार में सत्तर साल की उपर के जितने भी भुजुर्ग हैं उनकी बिमारी उनके इलाज की चिन्ता ये आपका बेटा मोधी करेगा इन बुजुर्गों को आयुश्मान योजना के तहर पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिलेगी वो बुजुर्ग करीब हो मद्दमबर के हो गाउं के हो शहर को हो सेलरी केटेगरी में आते हो किसान परिवार के हो या फिर उच्चवर के हो इसमें भी बिना भेद भाव उनकी इलाज की चिन्ता मोदी करेगा और उससे आपके पैसे बचेंगे आप अपनी योजना के हिसाब से अपने परिवार के सपनों को पूरा कर पाएंगे इतना बड़ा काम ये मोदी करने वाला है मेरा भाषण आगे बढ़ाने से पहले अब बारा बजने में कुछी पल बाकी है आयो द्यामे और पुरे देश में प्रभु राम के जन्मोत्सव प्रभु राम के स्वागत का बहुत बड़ा उत्सव चल रहा है हम भी उससे जड़ना चाहते हैं बले हम अयोत्या नहीं पहुँच पाए हम यहां से प्रभु राम के जन्मोचों में जुड़ने के लिए अब एक कुछी पल में वहाँ पर सूर्य तिलक होने वाला है आप भी अपना मोबाइल फोन निकाल करके उसकी फ्लेश लाइट चालू करके हम भी प्रभु राम को प्रणाम करें उस सूर्य तिलक की तरह हम भी अपने मोबाइल का फ्लेश निकाल करके फ्लेश चालू करके सब लोग अपने मोबाइल का फ्लेश चालू करें सब लोग बले दिखाई नहीं देगा लेकिन आप करें प्रभु राम को सुर्य तिलग हो रहा है तब हमारे मोबाइल फोन से भी प्रभु राम को हम प्रडाम कर रहे हैं हम भी सुर्य तिलग में हमारे मोबाइल के किरन भेज रहे हैं मेरे साथ बोलिए जय स्री राम, जय जय स्री राम, जय जय स्री राम, राम लक्ष्मन जान के, जय बोलो हनमान के, राम लक्ष्मन जान के, जय स्री राम, जय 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 जय स्री राम, प्रभु राम जी के जन्मदीन को मनाने के लिए अयोध्या की धर्ती पर किरण के रुपए उतर रहे हैं पूरे देश में एक नया माहोल है और ये प्रभु राम का बर्थडे पांचो साल के बाद आया है जब वो अपने नीज गर में बर्थडे मनाने का सवभागे मिला है वडिया प्रभु राम चंद्र के प्रभु राम चंद्र के सियावर राम चंद्र के साथ्यों बीजेपी ने आपके लिए और भी कई गोषणाय की है आपका बिजली बिल जीरो आये इसके लिए कमदाम पर सोलर पैनल दिये जाएंगे और उसके कारण आपका बिजली का बिल जीरो हो जाएगा अरे बिजली का बिल तो जीरो होगा आने वाले दिनों में जब आप इलेक्रिक वेहिकल खरी देंगे स्कूटी हो स्कूटर हो गाड़ी हो तो सोलार वाली बिजली से उसका चार्जिंग भी होगा और आज ट्रावेलिंग का जो खर्चा है ना पैट्रोल डीजल का जो खर्चा है वो भी जीरो हो जाएगा देश की करोड़ों बेहने आज स्वयम सहायता समू से जुड़ी है हमने लक्ष रखा है तीन करोड बेहनों को लखपती दीदी बनाएंगे गाउं गाउं में हमारी बेहने ड्रोन पाइलट बनेगी इन फैसलों का बहुत बड़ा लाब हमारे आसाम के लोगों के यहां के गरीब वन्चीट दलीट किसान पीडीट और चाय बागान के मद्दूरों को होगा साथियों जब किसानों की बात होती है तो यहां कोई खार भात को कैसे भूल सकता है यहां तो हर कोई जानता है खार खुआ असमीज इसलिए हमारी सरकार यहां के चावाल किसानों की खास चिंता करती है हमने खरीब की पसलों का MSP बढ़ाया है इससे यहां के लाखों किसानों को लाब हुआ है असम के किसानों को PM किसान सम्मान निदी के तहब 5400 करोड रुपे से जादा मिले हैं और अब BJP ने इस योजना को जारी रखने का एलान किया है यानि असम के किसानों को PM किसान सन्मान निदी का पैसा मिलता रहेगा और वो भी बिना बेदभाव मिलता रहेगा साथियों आज भूरे देश में मोदी की गारंटी चल रही है और नौर्थ इस तो खुद ही मोदी की गारंटी का गवा है जिस नौर्थ इसको कॉंग्रेस ने जिरब समस्याएं दी थी उसे बीजेपी ने संभावनाव का स्रोध बना दिया है कॉंग्रेस ने अलगाव बात को खाद पानी दिया मोदी ने पुर्वत्तर को गले लगाने का खांग किया मोदी ने शांती और सुरुच्छा के लिए प्रयास किये जो कॉंग्रेस के साट वर्सों में नहीं हुआ मोदी ने दस वर्सों में करके दिखाया क्योंकि मेरे लिए आपके सपने ये मेरा संकल्प है और इसलिए हर पल आपके नाम हर पल देश के नाम हर पल आपके सपनों के नाम और इसलिए है ट्वेंटी फोर बाइस सेवाट ट्वेंटी फोर्टी सेवाट साथ्यों मोदी ने ही अपने मुस्लिम बेहनों को तीन तलग की टेंशन से मुक्ति दिलाई हमने तीन तलग की कूप्रता के खिलाब कानून बनाया इसका फायदा ना सिर्व मुस्लिम बेहनों को मिला बल्कि उनके परिवार को मिला पूरे परिवार को मिला माता को मिला पीता को मिला भाई को मिला तीन तलाग की वज़े से मुस्लिम बेटियों के साथ उनके परिवार की भी जिन्द की तबाह हो रही थी इसका लाप असम की भी हमारी हज्जारों बहनों को हुआ है साथियों असम का विकास इस बात का सबूत है कि जब नियत सही हो तो नतीजे भी सही आते हैं कॉंग्रेस पार्टी ने सियासी फायतों के लिए इस छेत्र को अपने बेपंजे में फसा कर रखा था कॉंग्रेस के पंजे ने पुर्वत्तर को इसलिए चकट रखा था ताकि उनके लिए प्रस्टाचार और लूट के दरवाजे खुले रहें अब यह पंजाग खुल गया है तो असम्बै सब का साथ सब का विकास का मंत्र लागू हुआ है साथियों अभी कुछी दून पहले मैंने असम्बै देश की बहुत बड़ी सेमी कंड़क्टर फैसिलिटी का सिलान्याद किया है इस सेमी कंड़क्टर एसमली और टेस फैसिलिटी पर 27,000 करोड रुपिय से जाद्यका निवेश किया जाएगा आने वाले समय में अकेले इस विणिर से इस छेत्र के युवाओं के लिए 15,000 से जादा रोजगार के अउसर बनेंगे आने वाले समय में पुरी दुनिया में असम को सेमी कंड़क्टर सेक्टर के एक बड़े हैप्ट के रुपे पहचान मिलेगे ये शुरुवात एकिहासिक है अप्रत्यासित है इन ने इस छेत्र के विकास को एक नई शक्ति देने वाला है नौर्थ इजिजन में हुआ निवेश विक्षिट भारत और विक्षिट इनौर्षिट के हमारे संकल्प का उदारण है नौर्थ इसके नवजवानों को भविश्के भारत के हर्ट सेक्टर में नए अवसरों से जोड़ा जाए मेरे लिए सबसे बड़ी प्राफिक ना है और ये अवसर लगातार इसी तरह से बढ़ते रहेंगे ये मोधी की गारंटी है साथ यो असम आज केवल दूसरे राजों की बराबर ही नहीं कर रहा असम विकास के नए रिकॉर्ड बना रहा है जिस असम में सडके नहीं होती थी वहां दस वर्थ में पतीस सो किलोमेटर नेशनल हाइवेज बने दरांग उदलगुरे बारपेटा और कोकरा जार के लोगों के लिए अकेले इस चेत्र में ही करीब दोहजार करोड रुपे की सडक परियोजना पर काम हो रहा है अदेश का सबसे बड़ा रीवर भीज भूपेन हजेरिका सेतु असम में है अदेश का सबसे लंबा बोगी बेर रेल रोल बेज असम में है अब गुहाटी में ही असम का अपना एम्स खुल चुका है इसके अलावा बार पेटा और कोकरा जार में भी मेडिकल कॉलेज खुले है असम में पांच जिलों में कैंसर अस्पताल खोलने की योजना भी पर केजी से काम चल रहा है असम को छे नई इंजिनिरिंग कॉलेज की भी सोगात मिली है नौर्थ इसकी उर्जा जरूरतों को पुरा करने के लिए नब्वे अजार करोर्पी की लागत से नौर्थ एस्ट गेस ग्रेड को तयार किया जा रहा है आल ही में पीएम उर्जा गंगा योजना के तहर बरावनी गुहाटी पाइपलाइन को देश को समध्विट किया गया है भाई यो बेहनों ये केवल विकास के आंकडे नहीं है ये सबका प्रयास का उदारन है यहां कहा जाता है राइजे नक जोकारिले नौई बोई यानि यदि सब लोग मिलकर काम करें तो कठीन से कठीन काम आसान हो जाता है अज हम आगे बढ़ रहा है आप लोगों के प्रयास है साथ कि यहां से मानस नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व बहुत दूर नहीं है बीजेपी सरकार देश में टाइगर्स की संख्या हमारे कालखन में बड़ी है और वन खेत्र का भी विस्तार हुआ है कुछ समय पहले ही मैं काज रंगा नेशनल पार गया था और मैं देश का पहला प्रधानमत्री तो जो वहां रात को रुका था असम सरकार के शक्ति की वज़े से अब राइनों का शिकार बीचे दिनों की बात बन रहा है असम के यह बहुत बड़ी ताकत है बीजेपी ने अपने मेनिफेस्टों में संकल पर लिया है कि देश की हेरिटेज को ग्लोबल मैप पर ले जाएगी इसे ग्लोबल टुरिजम के रोजगार के भी ज्यादा से ज्यादा मोके लेकर करके आएगा साथ हम विकात भी और विरासत के मत पर चल रहे हैं हम बार पेटा को वोईकुन धाम बना कर नमन करते हैं इसी धर्ती ने स्रिमत संकर देव और मादो देवजय से संत दी है इसलिए आज अगर काशी में विश असाम के महान योद्धा लसित बॉर्फुकन की चार सो भी जैंती पुरे देश में मनाई और असाम के गमोशा का ब्राण नेंबेसर तो खूद आपका मोदी है लेकिन भाई जो भेनों कॉंग्रेस को देश की विरासत इससे भी दिक्कत है मैं आसाम के स्थानी ये परंपरा कपड़ी पहले लेता हूं तो कॉंग्रेस वाले बजाग उड़ाते कॉंग्रेस को असम के लोगों की भावना होगी कोई परवा नहीं है साथ कि हमारे मुख मिंत्री हमत अभीश्व सर्भाजी असम के विकास के लिए इतनी महनत करते हैं कि हां कॉंग्रेस का स्कॉपी खत् बनाएगा इस बार बार पेटा से फनी भुषन चोद्री जी को कोकराजार से जोयनता बासुमतारी जी को और गोहाटी से बहन बीजुल कलिता मेधी जी को आपके ओर रिकॉर्ड वोट से जितारा है साथ माई को वोटिंग के पिछले सारे रिकॉर्ड टूटेंगे ना सारे गरगर जाएंगे मत्दान को जगाएंगे सुबह सुबह मत्दान कराएंगे अच्छा मेरा एक और काम है वो भी करना है आप गरगर जाना और गरगर जाकर के कहना कि हमारे मोदी जी आये थे और मोदी जी ने परिवार के सब को प्रणाम पहुचाया है मेरा प्रणाम पहु माता की भारत माता की जय श्री राम जय श्री राम जय जय श्री राम जय जय श्री राम बहुत पर धन्यवाद